गुद बॉर्णिंग फ्रेंड्स मैं डॉक्टर वी केमिश्रा फ्रॉम गैस्टु लेवर हास्पिटल स्वरुप नगरकान हो आज मैं बात करूगा फूड एलर्जी की डाइग्नोसिस एंड ट्रीट्मेंट के बारे में मैंने प्रीविएस वीडियो में फूड एलर्जी की ब देखें ताकि क्लेरिटी आ सके आज मैं फूड एलर्जी की डाइग्नोसिस एंड ट्रीट्मेंट के बारे में बात करूँगा जहां तक और डाइग्नोसिस का सवाल है दुनिया में ऐसा कोई पर्फेक्ट टेस्ट नहीं है जो फूड एलर्जी को कंफर्म या रूल आउट क सके नो हम करते क्या है अगर आपको फूड एलर्जी के सिम्टम से जब आप कंसर्टेशन के लिए आते हैं तो वास्तों में हम क्या करते हैं सबसे पहला काम हम आपकी डिटेल हिस्ट्री लेते हैं आपकी सिम्टम्स और आप जो खाते हैं उसको समझने की कोशिश करें दिन इसके अलावा हम आपके जो फेम्ली हिस्ट्री है या इलर्जी की उसको जानना चाहते हैं कि आपकी फेम्ली में किसी को कोई अलर्जी की प्राब्लम या आपको कोई अलर्जी की प्राब्लम तो नहीं है इसके अलावा आपका एक फिजिकल एक्जामिनेशन किया जाता है कि कहीं आपका जो chest है उसमें कुछ CT या आपको रॉंकाई जैसी चीज तो नहीं है जिससे clear होगा कि आपको lungs में हलका सा allergy का element है नमबर चार कुछ skin test किये जाते हैं या जिससे आप allergy test के नाम से जानते हैं और बहुत साथ छोटे injections दे जाते हैं जिससे clear हो कि आपकी body में किस particular चीज के लिए allergy है तो allergy के लिए skin test की ज़रूरत पड़ती है नमबर पांच कुछ blood test किये जाते हैं particularly immunoglobulin E के लिए कि जो allergy का immunoglobulin है उसका level क्या है body में general counts में eosinophil देखा जाता है कि आपको eosinophil count बढ़ा तो नमबर 6 पर आते हैं elimination diet कि अगर आपको say for example अंडे से allergy है तो मैंने आपके अंडे के हर item को 100% बंद किया अलग किया और तब आपके symptoms को watch किया कि आपकी symptoms आते ही कि नहीं आते हैं that is basically elimination diet अगर मालिजे उसको अलग करने से पूरे symptoms खतम हो जाते हैं तो अपने आप इस चीज को प्रूव करता है कि आपको इस particular food item से allergy है नो कभी फिर हमें oral food challenge देना पड़ता है वो हमेशा हम hospital में करते हैं जैसे मुझे इस चीज का doubt है कि आपको अंडे से allergy है मैंने आपका खाने में जैसे अंडे को 100% बंद किया अंडे की जो दूसरे आइटम जैसे केक होते हैं पेस्टी होते हैं उन सब को भी मैंने पूरा अलग किया तापकि आपके बाड़ी में अंडा बिलकुल भी न जाने पाई और आपको कोई symptoms नहीं आते हैं तम में चेक करना चाहता हूँ कि अंड या आपको food allergy है तो वास्तों में उसको manage कैसे किया जाएगा जो minor allergic reactions होते हैं उनको manage करना बहुत आसान हैं बहुत सारे anti-esteminics या anti-allergy की जो medicine है वो medical store पर OTC में मिल जाती हैं आपको evil के tablet मिल जाएगी आपको cetrogen के गोली मिल जाएगी आपको allegra की गोली मिल जाएगी याने जो allergy की जो दबाईया जो available होती हैं easily as over the counter medicine आप उनको ले सकते हैं और आपको allergy की symptoms आए तो आप ले लीज़े आपकी symptoms चले जाएंगे ये minor symptoms के लिए हैं लेकिन अगर आपको severe allergic reaction है या enaflexis होने की संभावना है तो यह कुछ ऐसी problem है कि जो आपको emergency में hospital मांगेगी कभी आपको epinephrine के injection की जरूरत पड़ेगी जो आपको photograph में दिखाई दे रहा है जो epinephrine का injection है जो severe allergic reaction को control करता है वो कभी auto injector के रूप में available होता है market में यह आपके पास में होना चाहिए अगर आपके पास में है तो जब भी आपको severe allergic reaction लगता है उसको skin में लगाईए और inject कर लीजे epinephrine आप जैसे ही इंजेक्ट करेंगे विदिन वन और टू मिनिट्स आपके जो symptoms है वो धीरे-धीर होने चालू हो जाएंगे खतम होना चालू हो जाएंगे तो इसलिए अगर minor reaction है तो medical store से medicine मिल जाएगी लेकिन severe reaction है तो आपको epinephrine auto injector की ज़रूरत पड़ेगी जो आपके पास में होना चाहिए अगर आपको severe reaction की समभावना है तो now there are certain experimental treatments in the sense को कुछ oral immunotherapy develop की जा रही है जैसे say for example किसी को किसी particular food item से allergy है तो उसके बहुत small amount है वो मुह से या sublingually introduced की जाती है इन gradually increase करके immunotherapy की जाती है इस चीज़ को देखने के लिए कि धीरे-धीरे जो allergy है वो खतम हो जाती है नहीं कुछ oral immunotherapy जो drugs है वो भी develop की जा रही है इने United States और मैं समझता हूँ कि over a period of time इस तरह की जो medicine से वो develop होंगी तो allergy को control करने में काफी आपको मदद मिलेगी नो यह बात बिलकुल सही है कि lifestyle and home remedies important है लेकिन आपको इस चीज़ पे ध्यान देना है कि आप आपको don't assume करने की जरूरत नहीं है अगर आपको एग से allergy है तो आप हमेशा यह सुचेगा अरे पिछली बार तो दर्द हो गया ता इस बार कुछ नहीं होगा ऐसा नहीं है अगर आपको एग से allergy है तो आप थोड़ी भी amount एग खाएंगे तो आपको हमेशा वही symptom बार बार जो आपको लगता है कि doubt है कि यह आपकी body में जा सकती है और problem कर सकती है तो आपको ना कहने की आदर डालनी पड़ेगी जैसे एग है उस सिर्फ अंडे में, omelette में, boiled egg में इनमें नहीं होता आप cake खाएंगे उसमें एग होगा आप pastries खाएंगे उसमें एग होगा एग आपको अपने डॉक्टर से एक बार जरूर बात करनी चाहिए तो जहां तक diagnosis का सवाल है food allergy बहुत आसान नहीं है कभी blood test की हमें मदद लेनी पड़ती है कभी skin allergy के test की मदद लेनी पड़ती है और जहां तक treatment का सवाल है आपके पास में कई सारे options है one उन चीजों को अलग करिय नमबर दो अगर minor जो reaction है वो आप OTC या फार्मेसी से कोई भी दवाई लेके ले सकते है medical store से आप eval ले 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 आप सेट जीन ले ले आप अलीगरा ले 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 शिम्टम्स चले जाएंगे लेकिन अगर severe reaction है या एनफलक्स की संभावना है तो आपके पास में epinephrine जैसा और की संभावना है वो बढ़ जाएगी जो food allergy है उसके diagnosis, food allergy का treatment उसको समझने में अगर ये video help करता है जरूर share करें मैं Dr. V. Commissioner from guest to liver hospital स्वरुप्रंगर कानपूर, thank you very much क्षणकर क稍ने में